धौलपुर के सदर थाना क्षेत्र के चांदपुर गाँव में शनिवार सुबह एक सांड कुएँ में गिर गया। ग्रामीण और प्रशासन ने करीब तीन घंटे तक चले रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद सांड को बाहर निकाला। छावनी निवासी भागीरथ शर्मा रिंकू बोहरा ने बताया कि चांदपुर गाँव के लोगों ने उन्हें कुएँ में एक सांड गिर जाने की सूचना दी। इसके बाद वे हाइड्रा मशीन लेकर चांदपुर गाँव पहुँचे एवं स्वयं के स्तर पर ग्रामीणों की मदद से सांड को कुएँ से निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। इसी बीच ग्रामीणों ने पुलिस के साथ प्रशासन को भी मामले की जानकारी दे दी। सांड के कुएँ में गिरने की जानकारी मिलते ही पचगांव चौकी पुलिस के साथ पटवारी मनोरमा और गिरदावर ऋषि कटारा मौके पर पहुँच गए, जहाँ ग्रामीणों की मदद से तीन घंटे तक चलाए रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद सांड को सुरक्षित कुएँ से बाहर निकाल लिया। सरानी खेड़ा से उत्तम कुशवाहा की रिपोर्ट।
भाई सांस का वो बिल्कुल है भाई बालों को नहीं बालों को ठीक है। हटियो भाई हटियो नहीं हट जाइए।
मैं हल्का पटवारी वसी सामंता। आज सुबह ग्रामीणों ने फ़ोन करके बताया कि ग्राम चांदपुर में कुएँ में सांड गिर गया है। मैं मौके पर पहुँची। हाइड्रा द्वारा ग्रामीणों की मदद से सांड को सकुशल बाहर निकाल लिया गया है।
धौलपुर का सबसे उत्कृष्ट शिक्षण संस्थान एवीएम कॉन्वेंट स्कूल और किड्स इंटरनेशनल प्ले स्कूल। यहाँ है बेहतर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, आधुनिक तकनीक, मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर, शानदार क्लासरूम, लाइब्रेरी और सुसज्जित लैब। अनुशासित वातावरण और स्काउट, एनएसएस और एनसीसी की सुविधा। एवीएम कॉन्वेंट स्कूल केवल शिक्षा ही नहीं बल्कि बच्चों में संस्कार गढ़ता है। संस्कारवान, प्रगतिशील, इनोवेटर बच्चों के साथ उनमें रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम सॉल्व करने की क्षमता पैदा करता है। With best faculties, CBSE affiliated school, AVM convent school and kids international play school, fully AC with smart class, Ghantaghar road, Dholpur. Admission open.
Rajakhera थाना पुलिस ने शनिवार को जुए के अड्डे पर कार्रवाई करते हुए सात जुआरियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने मौके से उनसठ हजार दो सौ रुपए बरामद किए हैं। पुलिस ने बताया कि शनिवार मुखबिर द्वारा सूचना मिली। सूचना पर राजाखेड़ा थाना अधिकारी अजय सिंह के नेतृत्व में टीम का गठन कर मुखबिर के द्वारा बताए गए स्थान सीतापुर गाँव के पास पर दबिश दी गई। पुलिस को देखकर जुआरी भागने लगे, लेकिन पुलिस टीम ने घेराबंदी कर सात जुआरियों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने उनके कब्जे से बावन हजार दो सौ रुपए और ताश की गड्डियाँ बरामद की। राजाखेड़ा से बुद्ध सिंह उदैनिया की रिपोर्ट।
धौलपुर के कोतवाली थाना क्षेत्र में चम्बल नदी के बीहड़ में शनिवार सुबह एक युवक का छत विछत शव रेलवे ट्रैक के पास मिला। शव करीब दो से तीन दिन पुराना बताया जा रहा है। नदी के पास रेलवे पटरियों के नीचे शव मिलने की सूचना पर कोतवाली थाना पुलिस मौके पर पहुँची। पुलिस ने सबकी पहचान के लिए आसपास के लोगों से पूछताछ की है, लेकिन अभी तक उसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिल सकी। सबकी पहचान नहीं होने पर पुलिस ने उसको जिला अस्पताल की मोर्चरी में रखवा दिया है। जैसे ही सबकी पहचान होती है, पुलिस आगे की कार्रवाई करेगी। राजस्थान शिक्षक एवं पंचायती राज कर्मचारी संघ के पदाधिकारियों ने जिला अध्यक्ष राजेश शर्मा की अगुवाई में सर्किट हाउस में अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष एवं बसेड़ी विधायक खिलाड़ीलाल बैरवा को ज्ञापन देकर तृतीय श्रेणी शिक्षकों के जल्द तबादले शुरू कराने सहित शिक्षक कर्मचारियों की महत्वपूर्ण समस्याओं का मांग पत्र प्रेषित कर राज्य सरकार से कार्रवाई किए जाने का आग्रह किया है। संघ के प्रवक्ता भानु प्रताप परमार ने बताया कि प्रेषित छह सूत्री मांग पत्र में लिखा है कि उप प्रधानाचार्य के नवीन सृजित पदों को समाप्त कर पूर्व की भांति 50 फ़ीसदी पद अनुभव के आधार पर सीधी भर्ती से भरे जाएँ। शिक्षक स्थानांतरण की नीति लागू कर तृतीय श्रेणी शिक्षकों सहित सभी श्रेणी के शिक्षक संवर्ग के तबादले जल्द शुरू किए जाएँ। राजकीय विद्यालयों में वर्षों से कार्यरत पैरा टीचर, शिक्षाकर्मी सहित अन्य संविदा कर्मियों को नियमित किया जाए। तृतीय श्रेणी अध्यापकों को समयबद्ध पदोन्नति के समान अवसर प्रदान किए जाएँ। प्रबोधक से डीओ स्तर की रुकी हुई डीपीसी की प्रक्रिया जल्द शुरू कराते हुए पद स्थापना कराई जाए एवं सरमथुरा पंचायत समिति मुख्यालय पर सीबीओ कार्यालय का संचालन शुरू कराए जाने की मांग रखी। विधायक से मिले प्रतिनिधि मंडल में चंद्रशेखर शर्मा, आलन चौहान, कुलदीप शर्मा, सतपाल परमार, केसरी सिंह यादव, राजकुमार राजपूत, आमीन खान, जयवीर सिंह, शैलेश सेन, संदीप शुक्ला सहित कई पदाधिकारी मौजूद रहे। धौलपुर के मनिया थाना क्षेत्र में हाईवे पर शनिवार सुबह एक कार सड़क पर खड़े ट्रक में जा घुसी। घटना में पाँच लोग घायल हो गए। सभी घायल आपस में चचेरे भाई हैं, जो अपनी बहन के यहाँ धौलपुर में हुई एक शादी में शामिल होकर मथुरा वापस लौट रहे थे। घायलों को धौलपुर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जानकारी के अनुसार मथुरा के रहने वाले पाँच भाई कार से धौलपुर में अपनी बहन के यहाँ शादी समारोह में आए थे। शनिवार सुबह वे वापस अपने घर मथुरा जा रहे थे। जैसे ही उनकी कार मनिया पहुँची तो बोहरा पेट्रोल पंप के पास खड़ी ट्रक में उनकी कार पीछे से जा घुसी। घटना में कार सवार पाँचों भाई आकाश, पीयूष, राहुल, विशाल और गौरव घायल हो गए। घायलों की उम्र 20 से 25 वर्ष के बीच बताई जा रही है। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुँची और कार को कब्जे में लेकर घायलों के परिजनों को सूचना दी।
अभी कुछ ही दिन पहले देश के लिए सिक्के और करेंसी नोट का निर्माण करने वाली संस्था भारत प्रतिभूति मुद्रण तथा मुद्रा निर्माण निगम लिमिटेड के सत्रहवें स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित एक कार्यक्रम में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने देश की कोलकाता टकसाल में बना पहला रंगीन सिक्का लॉन्च किया है। यह रंगीन कॉइन सिक्कों और करेंसी नोटों का संग्रह करने वाले बाड़ी धौलपुर के अजय गर्ग के पास पहुंचा है। अजय गर्ग के अनुसार इन रंगीन सिक्कों का नाम पंचतंत्र सोवीनियर सिक्का है। बत्तीस ग्राम वजन का यह सिक्का बिना मूल वर्ग का एक सोवीनियर टोकन है, जो निकल, जिंक और कॉपर के मिश्रण से मिलकर बना है। इस तरह के सिक्के आम प्रचलन में नहीं आते, लेकिन ऐतिहासिक धरोहर और घटनाओं के नाम पर इन सिक्कों का संग्रहण किया जाता है। भारत का पहला रंगीन सिक्का बेहद आकर्षक है। इसके एक तरफ पंचतंत्र की कहानियों में से एक कहानी के पात्र को अंकित किया गया है। वहीं सिक्के की दूसरी तरफ एसपीएमसीआईएल के आधिकारिक लोगों को रंगों से उकेरा गया है। आपको बता दें कि बाड़ी के रहने वाले अजय गर्ग को सिक्के इकट्ठे करने का शौक है। उनके पास देश के प्राचीनतम सिक्कों के साथ विदेशी करेंसी भी काफी मात्रा में मौजूद है। बाड़ी के अजय गर्ग पिछले 24 सालों से डाक टिकट व मुद्रा का संग्रह कर रहे हैं। उन्होंने इस संग्रह की दुनिया में एक अलग मुकाम बना लिया है और अपनी धौलपुर जिले की पहचान विश्व पटल पर बनाई है। कंचनपुर थाना पुलिस ने अवैध देशी कट्टा तीन से पंद्रह बोर में एक जिंदा कारतूस के साथ शातिर बदमाश जयसिंह कुशवाहा को गिरफ्तार किया है। आरोपी वारदात की फिराक में महुआ खेड़ा में लालौनी मोड़ पर खड़ा हुआ था, जहां से पुलिस टीम ने उसे गिरफ्तार कर लिया। थाना अधिकारी देवेंद्र कुमार शर्मा ने बताया कि मुखबिर ने सूचना दी थी कि एक बदमाश वारदात की फिराक में लालौनी मोड़ पर खड़ा हुआ है। सूचना पर टीम बनाकर भेजी गई और टीम ने मौके पर पहुंचकर बदमाश जयसिंह कुशवाहा पुत्र प्रताप सिंह निवासी झील थाना बसेड़ी को गिरफ्तार कर लिया। तलाशी में उसके कब्जे से एक देसी कट्टा तीन सौ पंद्रह बोर और जिंदा कारतूस बरामद किए हैं।